नमस्कार दोस्तों, HEMANT TIME TECH से हेमंत आपका स्वागत करता है। आज जो amp है काफ़ी बखूबी कई लोग अगर यूज करते हैं तो अच्छी तरह से जानते हैं कि यह एक तीस पचपन से चलने वाला, हाँ कहने को तो 450 लिखा हुआ है, लेकिन मैक्सिमम वाटेज मैं इसकी बता दूं 50 वाट पर चैनल भी नहीं है, मतलब 30 वाट तक आप ले सकते हो। ऐसा इसलिए कह रहा हूं कि जो इन्होंने लगा रखा है ये ट्रांसफार्मर बारह जीरो बारह है, इसकी जगह पच्चीस जीरो पच्चीस रहता, transistor की quality अच्छी होती तो ये transistor तीस पचपन सौ वाट, मतलब एक पेयर जो होता है, इसका एक पेयर जो बोलते हैं वो सौ वाट तक अच्छी ऑडियो देता है। मेरी एक अगली वीडियो आएगी जो 90 प्लस 90 वाट के तीस जीरो तीस पे चलने वाली हैवी एक amp होगी, जो काफ़ी पुरानी हो लेकिन अच्छा काम करती थी उस टाइम की, काफ़ी पुरानी है, 2005 के आसपास की है। तो नेक्स्ट वीडियो मैं उसकी डालूंगा आपके लिए। अभी मैं ये जो अभी आपके सामने रखा है ये अच्छे से जानते हैं कि एक तीस पचपन से चलने वाली काफ़ी ड्यूरेबल और काफ़ी पॉपुलर भी है, अच्छी quality की है, मगर लो ऑडियो होती है बीस वाट की, लेकिन जिनको transistor यानी तीस पचपन की ऑडियो पसंद है उनके लिए अच्छा है। आज भी मैं मानता हूं कि इसकी ऑडियो अच्छी है। मेरे इस वीडियो में आपको क्या देखने को मिलेगा, इसमें एक प्रॉब्लम आती है दोस्तों कि जैसे ही इन्होंने भी नया बोर्ड चेंज किया तो आवाज फटती है। आवाज फटने का कारण कई होते हैं। कई लोग गलती से transistor की wiring अगर गलत कर देते हैं तो भी आवाज आपकी अच्छी नहीं आएगी, यानी transistor की wiring आपको बखूबी अच्छे तरीके से करनी होगी। दूसरी, अगर ऑडियो amp में कोई प्रॉब्लम हो, यानी प्रॉब्लम है तो ही तो दिक्कत होगी, सीधी सी बात है, और क्या है इसमें। मैं भी इसके लेकर जब मैंने इसको बजा के दिखाता हूं आपको, इसमें प्रॉब्लम क्या है, प्रॉब्लम को पहले आपको आइडेंटिफाई करा दूं। आवाज देने पे एक चैनल की आवाज अच्छी है, एक चैनल की आवाज अगर आप सुन सकते हैं तो एक चैनल की आवाज अच्छी है, मगर इसी टाइम मैं दूसरे चैनल को चेंज कर रहा हूं बैलेंस से, दूसरे चैनल में ये आवाज है फटी हुई, मतलब ऑडियो नहीं उठाती है। अगर आप यहां चेक करोगे तो ऑडियो है, कुछ नहीं पता चलता। ये, ये ऑडियो को यहां से फिल्टर कर, ये रेजिस्टेंस से होते हुए यहां आती है। इसमें दो तीन चेंजेस मैंने और कर रखे हैं, इसके बावजूद भी नहीं आया, लेकिन एक्चुअली amp को मैंने ठीक कर दिया था कि कम वोल्ट पे चले। होता अक्सर यूं है कि ये amp जब हम यूज करते हैं तो ज्यादा एम्पेयर देने के लिए हमको transistor ओरिजिनल चाहिए जो नहीं मिलती। तो आजकल लोकल में मार्केट में ये लोग क्या करते हैं कि इसको बारह ज़ीरो बारह या पंद्रह ज़ीरो पंद्रह तक ही सीमित रखते हैं, यानी बीस वोल्ट तक ही रखते हैं और उसके बाद इसको ऑडियो देते हैं। आवाज़ तो आती है लेकिन फटने की संभावना ज़्यादा होती है। हाफ़ वॉल्यूम के बाद आवाज़ फटती है अक्सर, लेकिन मैंने इसमें जो इम्प्रूव किया था उसके बाद इसमें आवाज़ फटने की प्रॉब्लम नहीं आती है। पहले मैं उसको बता दूँ क्या करना होता है। ये जो रेजिस्टेंस देख रहे हैं, ये रेजिस्टेंस ये जीनर के पे आता है, इसके पॉजिटिव साइड पे। अगर आप वोल्ट मीटर को देख रहे होंगे तो वोल्ट मीटर पे देखिए, यहाँ पे आपको 11 वोल्ट मिलेगा, जबकि इसी तरह के रेजिस्टेंस और कॉम्बिनेशन से बना हुआ ये जीनर का जो पोर्शन है, यहाँ पे आपको जो वोल्टेज मिलेगा वो 9 वोल्ट मिलेगा। ऐसा होने से क्या होता है कि जो ऑडियो बननी चाहिए पूरी, वो थोड़ी ड्राइव वोल्ट के कमी के कारण दिक्कत होती है। दूसरा, इसमें वोल्टेज जो बायस वोल्टेज आती है, किसी भी transistor में बायस वोल्टेज दोस्तों काफी इंपॉर्टेंट होता है। बायस वोल्टेज देख रहे हैं यहाँ पे काफी कम है, मैं आपको दिखा रहा हूं, ये आपको 9 वोल्ट के आसपास ही है, पॉइंट नौ, सॉरी, पॉइंट नौ वोल्ट यानी एक वोल्ट से कम है, लेकिन इस वाले पे कम है। इस कारण से इसकी आवाज उतनी अच्छी नहीं है जितनी कि मैंने इसको इम्प्रूव किया था, इसकी आवाज अच्छी है। मगर इस चैनल में क्या प्रॉब्लम है कि आवाज तो अच्छी हो गई, मैंने इस चैनल के बास टेबल से इसको बजाया तो अच्छी तरह से बजती है, कोई दिक्कत नहीं कर रही थी। प्रॉब्लम को आइडेंटिफाई करने के लिए मुझे लगा कि ये transistor खराब होंगी, लेकिन इतने कम वोल्ट पे चलती है कि ये transistor बहुत कम चांस होते हैं कि खराब होती है। फिर भी मैंने इसको चेंज कर दिया था दोस्तों, ये भी चेंज कर दिया था। काफी परेशानी हुई, काफी परेशानी के बाद मैंने देखा कि transistor भी सही है, सब कुछ सही है, लेकिन ऑडियो इस पर नहीं आती। तो इसको आइडेंटिफाई करने के लिए मैंने क्या किया, हर पिन की वोल्टेज चेक की। जैसे यहाँ पे कितनी वोल्टेज आती है, पांच वोल्ट, यहाँ पे भी इसके ये, ये वाली रेजिस्टेंस यहाँ पे है तो यहाँ पांच वोल्ट, ठीक है। ऐसे चेक करने पर मुझे पता लगा कि ये जो रेजिस्टेंस आप देख रहे हैं यहाँ कॉर्नर पे, इस पे जो वोल्टेज है वो मिली वोल्ट में है, जबकि यही रेजिस्टेंस का कॉम्बिनेशन यहाँ पे है, यहाँ पे इसको वोल्टेज अच्छी मिल रही है, ठीक है, लगभग 1.4 के आसपास मिल रही है। और जो ये वाली रेजिस्टेंस है येलो, ब्लू और रेड, ये वाली रेजिस्टेंस पे आपको 5 वोल्ट मिलती है, ठीक है। और यहाँ पे इसको वोल्टेज नहीं मिल रही, यहाँ तो ये वाली वोल्टेज ठीक है, ठीक है, ये वोल्टेज ठीक है, मगर ये वाली वोल्टेज कम मिल रही है। अब कम मिलने से क्या होता है कि transistor अपनी बाइसिंग पूरी नहीं कर पा रहा है और ऑडियो फटने की प्रॉब्लम आ रही है। मैं इसको काफी मतलब प्रयत्न करने के बाद मुझे ये पता चला कि ये बास टेबल में ये रेजिस्टेंस ही गड़बड़ है। इसकी वैल्यूज मैं आपको दिखाता हूं, पहले आपको चेंज करके इसको, इसकी वोल्टेज चेक कराता हूं। यहाँ की रेजिस्टेंस मैंने चेंज कर दी है दोस्तों, और वो जो रेजिस्टेंस मैं आपको दिखा रहा हूं, ये रेजिस्टेंस आपका 4.7 होना चाहिए, जैसा कि कलर कोड में है। आपको मैं फोकस करके दिखा देता हूं, शायद आपको दिख जाए अच्छी तरह से।
ये 4.7 है, यानी येलो, वायलेट और रेड, ठीक है। लेकिन यहाँ पे इस रेजिस्टेंस के लगाने पर यहाँ पे जो पाँच वोल्ट बननी चाहिए थी वो नहीं बन रही थी, अब ये बखूबी बनने लगी है। ये देखे, अब ये वोल्टेज बनने लगी है, जिससे कि ये जो पाँच वोल्ट इसके कंपेयर, मैंने कंपेयर किया कि हर पिन पे वोल्टेज जो है एक चैनल ठीक होने पर बराबर है कि नहीं। इस रेजिस्टेंस की वैल्यू बात करूं तो ये 4.7 न होके 47 है। मैं आपको चेक करा देता हूं, इसको रेजिस्टेंस मोड में रखता हूं, इसको रेजिस्टेंस मोड में रख के आपको दिखाता हूं। ये 4.7 नहीं है, ये 47 है, ठीक है। ये अभी 36 बता रहा है, पता नहीं ये रेजिस्टेंस इतना गड़बड़ क्यों है। इस कारण से ये आवाज फटी हुई थी। मैं आपको ऑडियो दोबारा चेक करा देता हूं, अब इसमें आवाज कैसी आ रही है। एक चैनल की आवाज है, ये दूसरे चैनल की आवाज है। अगर आप देख सुन पाएंगे, हेडफोन लगाए तो सुन सकते हैं। इसकी आवाज अब काफी सही हो गई है। इसमें इंप्रूवमेंट की बात मैं करूं अगर दोस्तों, तो थोड़ा सा करना क्या होगा कि अगर ये बोर्ड मिलती है, अगर आप पच्चीस जीरो पच्चीस यूज करते हैं तो यहाँ 2.2 रहने दीजिएगा जैसा कि यहाँ है, आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी। लेकिन अगर ये इनपुट ट्रांसफार्मर बारह जीरो बारह का है तो उस समय, क्योंकि मैं आपकी टोटल वोल्टेज चेक करा देता हूं इसमें आपको, ये आपका टोटल वोल्टेज 15 के आसपास, 16 के आसपास ही बन पाता है, ठीक है। अगर इसको बीस जीरो बीस दिया जाए, पंद्रह जीरो पंद्रह का ट्रांसफार्मर लगाया जाए तो 2.2 का रेजिस्टेंस यहाँ पे 12 वोल्ट आपको बखूबी बना देगा। अब बात करते हो इसमें चेंज क्या किया। ये डायोड आपको दिखाई दे रहा होगा, इस डायोड की जगह मैंने यहाँ एक रेजिस्टेंस लगाया जो कि इसकी वैल्यू 2.2 किलो ओम्स है। फिर से बता दूं, ये रेजिस्टेंस 2.2 किलो ओम्स है। इससे मेरी क्या हुई, बाइसिंग वोल्टेज सही हो गई। बाइसिंग वोल्टेज सही होने से मेरा जो आवाज था कम उठने की जो प्रॉब्लम थी इस चैनल में नहीं है। अभी मैं, मैं अगर बजाता हूं तो इस चैनल की आवाज इसके कंपेयर में अच्छी है। इसमें आवाज पड़ती है, इसमें आवाज नहीं फटती। तो इस तरह से जो मैंने इसमें सुधार किया, आप भी इसको सुधार कर सकते हैं। बास टेबल अगर और अच्छी चाहिए, एक एम्प साधारणतः घर में यूज़ करने के लिए आठ इंच के स्पीकर के लिए काफ़ी अच्छा है, इसको यूज़ कर सकते हैं। कई लोगों ने पूछा था कि ये transistor क्यों लगा होता है या इसके अंदर तीस पचपन जो लगा के एक वोल्टेज बनाई जाती है वो कैसे काम करती है। उसकी बात करूँ तो इसको देखना होगा दोस्तों। मैंने एक एनपीएन transistor लिया है जो कि यहाँ पे लगा हुआ है। इस एनपीएन transistor में पॉजिटिव नेगेटिव देना होता है, तो नेगेटिव को आप लोड के साथ डायरेक्ट जोड़ सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं आती। अब पॉजिटिव को हमको रेगुलेट करना है, तो रेगुलेटर के लिए अठहत्तर बारह भी यूज होती है, और भी अठहत्तर बारह की जगह अगर हम यहाँ अठहत्तर बारह लगाएँ तो ये बास टेबल तो बखूबी काम करेगा, लेकिन अगर मैं इसके आगे पांच वोल्ट लगा के, क्योंकि अगर अं-, अंदर इनपुट तीस वोल्ट है तो पांच वोल्ट अगर लगाएँगे तो पांच वोल्ट जल्दी खराब होती है और उसके कारण से आपका ब्लूटूथ जो मॉड्यूल होता है ये छोटा वाला काफी जल्दी जल्दी खराब होता है। तो क्या किया जाता है कि इस तीस वोल्ट से इसको बारह वोल्ट बनाया जाता है। कैसे बनाया जाता है, इसके लिए पॉजिटिव इसके कलेक्टर पे दे दे। कोई भी transistor यूज करे, तीस पचपन एनपीएन होना चाहिए, तीस पचपन करे, बावन सौ यूज करे, दस इकसठ यूज करे, कोई भी एनपीएन transistor अच्छी एम्पेयर का यूज कर सकते हैं। अब क्या करना है, कलेक्टर पे पॉजिटिव डायरेक्ट दे देना है, एमीटर से हमको output लेना है। एक transistor अगर आप जानते होंगे तो बेस कलेक्टर एमीटर होता है, तो एमीटर से हमको output लेना होता है, कलेक्टर पे फुल वोल्टेज दे देनी होती है जो कि इनपुट है। अगर मैं बताऊँ, अगर आपका तीस जीरो इनपुट है तो टू पॉइंट, आपको टू पॉइंट टू के या फाइव के लगाना चाहिए। इससे क्या होगा कि आपकी वोल्टेज बन जाएगी। अगर 30 वोल्ट से ज्यादा है तो 10 के लगाएँ, अगर 20 वोल्ट से नीचे है, 20 वोल्ट के आसपास है तो 1 के लगाएँ, जैसा कि मैंने भी 20 वोल्ट से कम होने के लिए कारण 1 के लगाया है। तो 1 के लगाने के बाद क्या होता है, यहाँ पे जो रेजिस्टेंस है पॉजिटिव से एक रेजिस्टेंस यहाँ आएगी और एक जीनर डायोड। ये जीनर डायोड काफी इंपॉर्टेंट है दोस्तों। जीनर डायोड अगर आपका 12 वोल्ट होगा तो एमीटर से जो output होगी वो 12 वोल्ट होगी, अगर 15 का होगा तो 15 होगी, 18 होगा तो 18 होगी। यानी ये जो जीनर है ये नेगेटिव से जुड़ते हुए, यानी इसका एक सिरा नेगेटिव से जुड़ता है और जिधर डार्क एरिया होता है, मतलब एक तरफ ब्लैक होता है एक तरफ व्हाइट होता है, एक तरफ कोई कलर नहीं होती, एक तरफ डॉटेड होता है। तो जिधर डॉटेड कलर है वो डॉटेड कलर वाला सिरा इसके रेजिस्टेंस के पोल पे जुड़ जाएगा और इसी पोल से आपको बेस पे भी जाएगा। डॉटेड सिरा यहाँ जुड़ जाएगा और इससे होते हुए आपको बेस पर भी जाएगा। अब क्या हुआ कि रेजिस्टेंस ने एक वोल्टेज बनाई, वोल्टेज अनबैलेंस है, जीनर डायोड ने उसको बैलेंस कर दिया, यानी इसको 12 वोल्ट, 15 वोल्ट, 18 वोल्ट जो भी जीनर सेलेक्ट किया उसके हिसाब से इसको इन्होंने रेगुलेट करके बेस पे दिया। अब बेस पे जितनी वोल्टेज आती है उतनी ही अमीटर पे आती है। ये कॉम्बिनेशन याद रखना दोस्तों, बड़े से बड़े ट्रांजिट डेक में और बड़े से बड़े काम में भी ये इस तरह का अगर हाई एम्पेयर का आप पैरेलल भी लगा देते हो चार पांच, तो चार पांच लगा के एक हाई एम्पेयर का पाँच वोल्ट, आठ वोल्ट, बारह वोल्ट का एक ड्राइव वोल्टेज बना सकते हो। एक वीडियो मैं इसके लिए भी लाऊँगा जिससे कि आप वोल्टेज रेगुलेटर बना सकें। आज के लिए इतना ही दोस्तों, आपसे बस इतना ही रिक्वेस्ट था कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और उन लोगों को काफी दिल से धन्यवाद जिन्होंने हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी किया है, लाइक भी किया है, शेयर भी किया है। और आप सभी दोस्तों का प्यार इससे बना रहे और इसी तरह इसी शुभकामनाओं के साथ मैं आज के लिए विदा देता हूं। और मेरी पूरी वीडियो देखने के लिए आप सबको बहुत बहुत धन्यवाद।